Hello everyone, welcome to my YouTube channel Tansh Crochet Creations. Friends, Kanha ji की Winter dress का बहुत सिंपल और सुंदर सा प्यारा सा डिज़ाइन मैं आज आपके साथ फिर से शेयर करने वाली हूँ। ये देखिए चोली मैंने बना ली है और ये जो हमारी ड्रेस है ये 3 और 4 number कान्हा जी के लिए है। चोली का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। 0 से लेके 8 number तक सभी चोली के वीडियोज़ मेरे चैनल पर अपलोड हैं, आप चाहें तो वहाँ से देखकर भी चोली बना सकते हैं। और ये देखिए घेरा बना लिया है, घेरे का लिंक भी मेरे चैनल पर है, तो आप वहाँ से देखकर घेरा, सिंपल घेरा है बिल्कुल, ये भी बना सकते हैं। ये देखिए चोली बनाने के बाद मैंने सभी चेन में टू टू डबल crochet बनाए हैं फर्स्ट राउंड में, फिर उसके बाद सेकंड राउंड में 2 1 2 1 का कॉम्बिनेशन रखा है, फिर थर्ड राउंड में 2 डबल crochet अलग अलग और फिर 2 एक साथ, फिर 2 अलग अलग, फिर 2 एक साथ। तो इस तरह से मैंने ये 3 राउंड्स बना लिए हैं। फ्रेंड, जितनी बड़ी आप ड्रेस बनाना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आप इसी तरह से घेरा बढ़ाते जाएँ। तो ये आप जितने भी नंबर तक की ड्रेस बनाना चाहते हैं बन सकती है। बहुत सिंपल सा डिज़ाइन है, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, आपको डिज़ाइन ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए अब इसके आगे मैं आपको डिज़ाइन बनाना बताती हूँ। इस तरह से मैंने घेरे के 3 राउंड बना लिए हैं। अब इसके बाद मैं सिंपल डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करूँगी। जितनी बड़ी ड्रेस बनानी है पहले उतनी बड़ी आप ड्रेस बना लें, यानी कि घेरा बना लें। उसके बाद जो मैं अब डिज़ाइन स्टार्ट करूँगी फिर आप वो बनाना स्टार्ट करें। तो ये देखिए किसी भी चेन से हम अपना थ्रेड ले लेंगे। यहाँ पे देखिए 1 2 3, 3 चेन लेंगे तो ये हमारा 1 डबल crochet काउंट होगा। अब नेक्स्ट चेन में जाएंगे, फिर हम डबल crochet बनाएंगे, फिर नेक्स्ट चेन में फिर डबल crochet. इस तरह से देखिए थ्री थ्री डबल crochet हमने अलग अलग बना लिए। अब यहाँ पे 1 2 3, 3 चेन लेंगे और फिर नीचे की तरफ से 1 2 2 चेन स्किप करेंगे, फिर थर्ड चेन में आएंगे, फिर से डबल crochet 1 2 3, इस तरह से। फिर हम 3 चेन ले लेंगे और फिर से 1 2 चेन स्किप कर देंगे, थर्ड चेन में आएंगे 1, फिर नेक्स्ट चेन में 2, फिर नेक्स्ट चेन में 3, इस तरह से 3 डबल crochet बना लेंगे। फिर से 3 चेन ले लेंगे, 1 2 2 चेन स्किप कर लेंगे। बस हमें ये याद रखना है ऊपर हमें 3 चेन लेनी है और नीचे की तरफ हमें 2 चेन का गैप रखना है। और फ्रेंड्स, मैं आपको अपनी हर वीडियो में हमेशा बताती हूँ कि सभी का क्रोशिया बनाने का जो हाथ का वो तरीका है वो अलग होता है, कोई टाइट हाथ से बनाता है, कोई लूज़। तो इसीलिए जो भी चेन का वर्क है वो आप घटाया बढ़ा भी सकते हैं। अगर आप ज़्यादा टाइट हाथ से बना रहे हैं तो यहाँ पे आप चेन बढ़ा सकते हैं। सिर्फ हमें ये देखना है कि हमारे वर्क में झोल ना आए, यानी कि वो टेढ़ा मेढ़ा ना हो। तो इसीलिए हमें चेन जो वर्क है हम डिज़ाइन सेम रख सकते हैं, बट हम जो चेन का जो गैप है वो घटा भी सकते हैं और बढ़ा भी सकते हैं। तो ये आप एक बार अपने अकॉर्डिंग चेक कर लें। बाकी जो पैटर्न रहेगा वो हमारा सेम ही रहेगा, बस चेन कम या ज़्यादा हम करके अपने डिज़ाइन को परफेक्टली अच्छे से नीट एंड क्लीन बना सकते हैं।
तो ये देखिए इसी तरह से तीन तीन डबल क्रोशे बनाएंगे। ऊपर मैं थ्री चेन ले रही हूँ, नीचे टू चेन स्किप कर रही हूँ। तो ये हमारा फर्स्ट राउंड जो है डिज़ाइन का इसी तरह से बनेगा। ये देखिए, तो ये हम एक बार इसी तरह से राउंड को कंप्लीट कर लेते हैं। नेक्स्ट राउंड बनाने के लिए देखिए किसी भी चेन से हम सिंगल क्रोशे बना बना लेंगे, थ्रेड ले लेंगे पहले, फिर हम फोर चेन लेंगे, वन टू थ्री फोर। अब नेक्स्ट वाला जो चेन गैप है उसमें हम इस तरह से वन टू हाफ और ये थर्ड हाफ, इस तरह से three times half half double crochet बनाएंगे। ये देखिए, और तीनों का वन बना लेंगे इस तरह से। और फिर से हम one two three four, four chain लेंगे और सेम स्पेस में फिर से वन टाइम हाफ, फिर सेकंड टाइम हाफ, फिर थर्ड टाइम हाफ, इस तरह से बनाएंगे और फिर चारों लूप्स में से एक बार निकाल देंगे। तो ये देखिए दो बार एक ही चेन में हमने डिज़ाइन बना लिया। फिर से one two three four chain लेंगे और नेक्स्ट चेन स्पेस में हम सिंगल क्रोशे बनाएंगे। फिर से one two three four chain लेंगे और देखिए नेक्स्ट चेन स्पेस में जाएंगे, ये one half time, second half और ये थर्ड हाफ, इस तरह से बना लेंगे। फिर चारों लूप्स में से एक बार थ्रेड निकाल लेंगे इस तरीके से। फिर one four, one two three four chain लेंगे, सेम स्पेस में फिर से हम रिपीट करेंगे इसी तरीके से, वन हाफ, सेकंड हाफ और ये थर्ड हाफ। फिर चारों लूप्स में से एक बार थ्रेड निकाल लेंगे इस तरीके से। फिर फोर चेन लेंगे और फिर नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशे, फिर से फोर चेन लेंगे और इसी तरीके से ये देखिए रिपीट कर लेंगे। ये देखिए ऐसे, तो ये डिज़ाइन हमारा ऐसे आएगा। अब ये थोड़ा सा आपको उठा हुआ दिखाई दे रहा होगा, पर जब हम नेक्स्ट राउंड बनाएंगे तो हमारा ये डिज़ाइन बिल्कुल क्लियर दिखाई देगा। तो ये देखिए इस तरीके से एक चेन में, एक चेन गैप में हमें सिंगल क्रोशे बनाना है, फिर फोर चेन लेनी है, फिर three times thread half half double crochet बना के एक बार निकालना है, फिर फोर चेन, फिर दोबारा से इसी तरीके से, फिर फोर चेन, फिर सिंगल क्रोशे, फिर फोर चेन, फिर दो बार इसी तरह से पफ स्टिच बना लेंगे। तो ये राउंड हम इसी तरह से कंप्लीट करेंगे। देखिए जब हम अपने राउंड के एंड में आएंगे तो ये हम फोर चेन लेके जो हमने फर्स्ट यहाँ पे ये देखिए थ्री टाइम्स पफ स्टिच बनाया था, इसमें से हम स्लिप स्टिच लगाते हुए वन चेन लेके थ्रेड को कट कर लेंगे।
ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम अपना लास्ट राउंड इस तरह से बनाएंगे। ये जो हमने यहाँ पे फोर फोर चेन ली थी, यहाँ से हम अपना राउंड स्टार्ट कर सकते हैं। ये देखिए one two three four five six, four chain में हमने सिक्स सिंगल crochet बना लिए। अब ये जो देखिए हमने सिंगल crochet बनाया था, यहाँ पे अब हम सिंगल crochet बनाएंगे इसके ऊपर, और one two three four, four chain का यहाँ पे देखिए फर्स्ट चेन में से निकालते हुए पिकॉट स्टिच बना लेंगे। फिर one two three four, four chain, फिर फर्स्ट चेन में से निकालेंगे, फिर से फोर चेन, और फिर से ये देखिए फर्स्ट चेन में से निकाल लेंगे। तो ये थ्री, थ्री टाइम्स हमने पिकॉट स्टिच बना लिया इस तरीके से, ये देखिए, और सेम स्पेस में स्लिप स्टिच लगा लेंगे। तो ये हमारा देखिए इस तरह से फ्लावर का डिज़ाइन बन जाएगा। और फिर से हम चेन फोर चेन में आएंगे, one two three four five and six, six single crochet बनाएंगे। अब ये देखिए वन सिंगल crochet हम ये जो पफ स्टिच बनाया था इसके ऊपर बना लेंगे इस तरीके से। अब जो हमने बीच में चेन स्पेस लिया था वहाँ पे अब देखिए इस तरह से सिंगल crochet, फिर one half double crochet, one double crochet, ये डिज़ाइन बनाएंगे इस तरीके से, सिंगल हाफ और फिर डबल crochet, और फिर ट्रिपल crochet के लिए इस तरह से दो बार क्रोशिया के ऊपर थ्रेड लेंगे और ये देखिए एक बार लूप में से निकाला, दो बार निकाला और ये तीन बार निकाला। तो ये हमारा ट्रिपल डबल crochet हम दो बार बनाएंगे और फिर double crochet, one half double crochet, one single crochet. फिर ये देखिए पफ स्टिच था, इसके ऊपर सिंगल crochet. फिर चेन स्पेस में आ जाएंगे, one two three four five six, six single crochet. फिर देखिए सिंगल crochet में आएंगे, one single crochet, one two three four, four chain, और फिर पहली चेन में से निकालते हुए सिंगल crochet पिकॉट स्टिच, फिर फोर चेन, फिर पहली चेन में से निकालेंगे और फिर से पिकॉट स्टिच, फिर फोर चेन और फिर पहली चेन में से निकालेंगे पिकॉट स्टिच। थ्री टाइम्स इसी तरह से देखिए हमने पिकॉट स्टिच बना लिया और सेम स्पेस में फिर से सिंगल crochet बना लेंगे। फिर चेन स्पेस में आ गए, फिर से six single crochet, one two three four five six और वन से सिंगल crochet ये जो पफ स्टिच बनाया था इसके ऊपर। फिर देखिए चेन स्पेस में आएंगे, one single crochet, one half double crochet और one time double crochet, single crochet, half crochet, half double crochet और फिर डबल crochet और फिर दो बार ट्रिपल डबल crochet. इस तरीके से। फिर से double crochet, one half double crochet और वन सिंगल crochet और फिर one single crochet puff stitch के ऊपर। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा डिज़ाइन बनेगा। एक बार ये हमने ये देखिए single crochet, half double crochet, double crochet, फिर दो बार ट्रिपल डबल crochet, फिर डबल crochet, फिर हाफ डबल crochet और फिर सिंगल crochet. फिर पफ स्टिच के ऊपर वन सिंगल crochet लेंगे, फिर सिक्स चेन में ये जो चेन थी इसमें सिक्स सिंगल crochet लेंगे। फिर हम ये देखिए यहाँ पे सिंगल crochet में आएंगे, वन सिंगल crochet और फिर फोर फोर चेन लेके थ्री टाइम्स हम इस तरह से पिकोट स्टिच बनाएंगे। तो ये हमारा देखिए फ्लावर का डिज़ाइन इस तरह से बन जाएगा। फिर सेम रिपीट करेंगे, सिंगल crochet बनाएंगे, फिर पफ स्टिच के ऊपर और फिर से हम ये डबल crochet वाला, ट्रिपल डबल crochet वाला डिज़ाइन बना लेंगे। तो इसी तरह से देखिए हम ये पूरा डिज़ाइन अपना कंप्लीट कर लेंगे। तो ये देखिए एक बार कंप्लीट कर लेते हैं इसको पूरे राउंड को। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने अपना फाइनल राउंड कंप्लीट कर लिया है और इस तरह से मैंने ये देखिए बीड्स वर्क भी किया है और इससे आप देख सकते हैं हमारी ड्रेस बिल्कुल सिंपल है और बनाने में भी बहुत इजीली देखिए हमने बना ली है और देखने में भी देखिए कितनी सुंदर लग रही है हमारी ड्रेस। फ्रेंड्स, आपको अगर कान्हा जी की ये ड्रेस पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, फैमिली में फ्रेंड्स में सभी के साथ शेयर करें और मुझे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कान्हा जी की जो ड्रेसेस मैं बनाती हूँ वो कैसी लगती हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मेरी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.